जब उन्होंने स्वधर्म कहा, स्वधर्म का मतलब है हम, खुद, धर्म का मतलब है नियम, तो आत्म के नियम, वो आत्म के नियमों की बात कर रहे हैं, आत्म का स्वभाव क्या है, ये कैसे काम करता है, आपको इसके साथ क्या करना चाहिए, जैसे भौतिक के नियम है, वैसे ही आत्म के भी नियम है, वो कह रहे हैं, आपको आत्म के नियमों से जीना चाहिए, ना कि भौतिक नियमों से, अगर आप भौतिक नियमों से जीते हैं, तो ये होगा, आज हम दोस्त हैं, कल, कुछ होगा और हम लड़ने लगेंगे, हाया ना, हाँ, आप वहाँ बैठे हैं, मैं यहाँ बैठा हूँ, हम अच्छे हैं, अगर आप यहाँ बैठने की कोशिश करते हैं, तो लड़ाई होगी, हाया ना, क्या ऐसा दुनिया के सबसे करीबे रिष्टों में भी नहीं हो रहा है, न केवल दो राष्ट्रों के बीच, समुदायों के बीच, समाजों के बीच, क्या ये पती-पत्नी, पिता और बेटे, मां और बच्चे के बीच नहीं हो रहा है, क्या ऐसा नहीं हो रहा है, हाया ना, क्योंकि ये भौतिक के नियम है कि आप वहां बैठेंगे, मैं यहां बैठूँगा कभी कभार मैं वहां आउँगा हम ये करेंगे अगर हम चाहें तो हम गले लगेंगे लेकिन अगर मैं आपके सिर पर बैठूँ या आप मेरे सिर पर बैठें तो ये काम नहीं करेगा हाँ या न अब बार-बार एक मक्खी यहां आकर बैठती है शुरू में शुरू में वो सिर्फ यहां बैठी कुछ समय बाद वो काटने लगी फिर चुक हाँ या न शायद आप उसे पकड़ न पाएं लेकिन आप उसे पकड़ना चाहते हैं है न तो भातिक की यही प्रकृती है तो कृष्ण कह रहे हैं कि अगर आप भातिक के नियमों से चलते हैं अर्जुन शोक प्रकट कर रहे हैं मैं अपने भाई को कैसे मार सकता हूँ मैं अपने दादा को कैसे मार सकता हूँ, अपने गुरू को कैसे मार सकता हूँ, क्योंकि इस युद्ध में वो दूसरी तरफ हैं, तो कृष्ण कह रहे हैं, देखे, अगर आप भौतिक के नियमों से चलते हैं, तो आपको मारना होगा, वो दूर रहे, आप दूर रहे, कोई समस्य नहीं, अब हमारे रास्ते टकरा गए हैं, अब इससे बचा नहीं जा सकता, आज नहीं तो कल आपको मारना ही होगा, तो मारने का पला गया है, आप इसे रोक नहीं सकते, यह आपकी पसंद या उनकी पसंद नहीं है, यही भौतिक्ता का तरीका है, भौतिक्ता में सीमाएं होती हैं, अगर सीमाएं पार हो जाती हैं तो, आया ना, हर किसी के लिए, इस दुनिया में हर किसी के लिए आपकी एक सीमा है, हाँ, आपका दुश्मन यानि सीमा वहाँ है, अगर वो उसे पार करता है, तो परिशानी होगी. अगर अगर आप सीमा को बनाए रखते हैं, तो बहुत एक दुनिया में चीज़ें काम करती हैं, अगर आप सीमा का कोई भी उलंगन होता है, तो हिंसा के शुरुवात हो चुकी है, है न? हिंसा की और पहला कदम उठ कया है शुरू में ये शब्दों में होगी फिर थोड़ी धक्का मुक्की और फिर मार काट ये मत सोचिए कि नई नई मैं ऐसा नई करूँगा आप भी ऐसा करेंगे यही भौतिकता का तरीका है तो कृष्ण कह रहे हैं कि अगर आप ये नहीं चाहते अगर आप इस मार काट के साथ संघर्ष कर रहे हैं तो आप अपने स्वधर्म का पालन कीजिए आत्म का मार्ग जहां कोई सीमा नहीं होती आप यहां बैठकर हर जगा हो सकते हैं आप यहां बैठकर कहीं नहीं हो सकते हैं इसमें कोई भी सीमा पार नहीं करता जब आप यहां बैठते हैं और आप किसी की सीमा पार नहीं कर सकते कोई आप की सीमा पार नहीं कर सकता अगर आप इसका अनुभव करते हैं तो मुझे आपको लड़ने के लिए कहने की जरूरत नहीं है लेकिन आप भौतिक्ता के नियमों से जीते हैं और आप लड़ाई से बचने की कोशिश करते हैं तो कोई फाइदा नहीं है वैसे भी आपको लड़ना ही होगा तो इसका पालन कैसे करें? आपको अंदर क्यों और मुड़ना होगा अगर आप भौतिक्ता के तरीके से जीते हैं तो टक्राव बस एक कदम दूर है है कि नहीं? हाया ना किसी के साथ टक्राना सिर्फ एक कदम दूर है हमेशा आपको इससे बचना होगा आप हर समय बच रहे हैं है न? अगर आप नहीं बचते तो आप किसी न किसी के साथ यूँ टक्रा ही जाएंगे तो यही स्वधर्म है